गृह मंत्री Amit Shah का Sasaram दौरा रद्द हो चुका है। हालांकि बीजेपी का साफ तौर पर कहना है कि स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से सुरक्षा व्यवस्था मुहैया नहीं कराई जा रही है। हमारे साथ RJD के वरिष्ठ नेता हैं Abdul Bari Siddiqui, उनसे जान लेते हैं। सर, क्या ये वाकई माना जाए कि स्टेट गवर्नमेंट सुरक्षा व्यवस्था देने में एकदम फेल है?
देखिए, ऐसा है कि वो देश के गृह मंत्री हैं और समझिए तो जो गृह मंत्री होता है उनको देखना पड़ता है, देखना चाहिए भी कि साहब कहीं किसी भी तरह का टेंशन है, कॉमनल टेंशन है या कोई झगड़ा फसाद है, समझा कि नहीं, 144 लगा हुआ है, तो उसमें अवॉइड उनको स्वयं करना चाहिए। रही बात मुझको अभी के स्थिति में हमने जो देखा है, टीवी पे ही देखा है, तो जिस तरह का माहौल है उसमें सिर्फ गृह मंत्री को ही नहीं, दूसरे नेताओं को भी थोड़ा अवॉइड करना चाहिए और सबों का दायित्व बनता है, चाहे मैं पार्टी ए हो, बी हो, सी हो, मगर किसी भी कारणवश चाहे किसी ने प्रयास किया हो इस तरह का माहौल बनाने का, तो सबों का ये दायित्व बनता है कि साहब शांति व्यवस्था कायम की जाए। शांति व्यवस्था हो जाती है तो फिर अपनी अपनी राजनीति कीजिए ना, कौन रोके हुआ है।
लेकिन ये बीजेपी का ये कहना है कि सर पहले से कार्यक्रम तय था Sasaram में, तो वहां पर अगर जिला प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन चाहता तो हालात और ठीक हो सकते थे। सबको पता था रामनवमी हर साल होती है, लेकिन वहां पर कार्यक्रम होना था Amit Shah जी का, इसलिए ख्याल नहीं रखा गया।
देखिए, एक्चुअली, एक्चुअली ऐसा है कि आरोप तो कुछ भी लगा सकते हैं आप। राज्य सरकार सांप्रदायिक सौहार्द बनाने के लिए प्रतिबद्ध है और कभी भी इस तरह के मौके आए हैं तो सख्ती से राज्य सरकार ने उसको कुचलने की कोशिश की है और इसमें राज्य सरकार कामयाब भी हुई है। मुझको लगता है ये तो जांच का विषय है, समझा कि नहीं, कि साहब रामनवमी में, समझा कि नहीं, या किसी भी तरह के और अन्य त्यौहार में कुछ लोग तो जानबूझ के माहौल बिगाड़ना चाहते हैं और इससे अपनी राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं, जिनके लिए यही मुद्दा है देश के लिए, देश में रोजगार का, महंगाई का, समय अमन चैन का, ये उनके पास मुद्दा नहीं है। उनके पास मुद्दा है कि साहब कैसे सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़े, हम अपनी रोटी सेकें। हम अभी किसी का नाम नहीं लिया है।
जो भी कोई हो, जो भी कोई हो, अगर इस भावना से कोई राजनीति कर रहा है तो वो समझिए देश का, समाज का नुकसान कर रहा है।
तो ये भी एक एंगल हो सकता है कि शायद Amit Shah जी का लगातार दौरा हो रहा है, जिसके कारण जो विपक्षी यानी महागठबंधन जो है वो घबराई हुई।
नहीं भैया, आप इससे पहले आए तो राज्य सरकार ने मैं आपके प्रोटोकॉल में जो भी सुरक्षा हो सकती है वो दी कि नहीं दी, मगर ये स्पेशल कहते हैं कि मैं, मैं वहाँ जो हो गई बात, समझा कि नहीं, तो इसमें गृह मंत्री के नाते उनका भी दायित्व बनता है। हम समझते हैं जहाँ तक कि भारत सरकार के गृह मंत्री स्वयं ऐसे मौके पे मैं जाना पसंद नहीं करेंगे।
Abdul Bari Siddiqui थे और ये बता रहे थे कि किन परिस्थितियों में परहेज करने की आवश्यकता है। जहां तक गृह मंत्री के आने को लेकर के सवाल है, उनका एक जगह कार्यक्रम निर्धारित है, वो जरूर यहां पर आएंगे, लेकिन इस बहाने कहीं ना कहीं चारों तरफ से आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो चुका है। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना। ये जो रामनवमी में जो हालात बिगड़ गए, कई जगहों पर फसाद की बात सामने आई, क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है कि मैं सांप्रदायिक सौहार्द बनाना हम सबों का दायित्व है। समाज के सभी वर्ग के लोग, कोई नहीं चाहता है कि दंगा फसाद का माहौल हो। दंगा फसाद वही चाहते हैं जो इसका फायदा उठाना चाहते हैं और राजनीतिक रोटी सेकना चाहते हैं। और हर धर्मावलंबी को एक दूसरे के धर्म का जो है पर्व का, त्योहार का आदर करना चाहिए। और मैं खुशी का जब माहौल होता है, आप खुशी मनाइए, पूजा पाठ कीजिए, पूजा अर्चना कीजिए, मगर यह भी ख्याल रखा जाता है कि साहब हम अति उत्साह में कोई ऐसा काम ना करें जिससे समाज का, देश का, राज का नुकसान हो। अब कल का वाकया आपको हम बताते हैं। मेरा बचपन का दोस्त चांदमारी रोड में हम लोग एक साथ रहे और बच्चे से जब से होश संभाला पढ़ने लिखने का, उस वक्त से साथ पढ़े लिखे, समझा कि नहीं, पढ़े लिखे और मतलब कि समझिए उसके परिवार का एक अंग थे और उसका स्वास्थ्य भी ऐसा नहीं था, सिर्फ हार्ट प्रॉब्लम मैं बताता था कुछ, मगर कोई वैसा कभी हुआ नहीं। मगर अब उसके घर गए हम, ठीक घर के सटे हुए, मतलब डीजे मतलब इतना आवाज में बजा रहे थे लोग कि समझिए दीवार और घर तक वाइब्रेट करता है। उससे उसको बेचैनी थी और बेचैनी की वजह से मैं जहां तक समझता हूं, अब हम तो ईश्वर है नहीं, समझा के नहीं, और न मैं, मगर अब कह सकते हैं कि बहाना यही बना कि साहब उस डीजे के चलते उसकी जो बेचैनी हुई, 12 बजे रात में उसको हार्ट अटैक हुआ और जब तक अस्पताल ले गए रास्ते में ही डेथ कर गया। अस्पताल वाले लोगों ने कहा कि साहब ये डेथ कर गया। कोई भी धर्म का मानने वाला हो, इस्लाम धर्म का मानने वाला हो, मैं सनातन हिंदू धर्म का मानने वाला हो, सिख हो, क्रिश्चियन हो, जो भी हो, हमारे देश की सबसे बड़ी खूबसूरती यही रही है कि हर आदमी एक दूसरे के पर्व का, त्यौहार का आदर करता रहा है। और अगर किसी को पर्व के चलते किसी भी तरह की तकलीफ होती है तो खुद वो लोग कहते थे कि अरे नहीं भाई, ये मैं रोक देना चाहिए। और आपने देखा होगा पटना में जैसे छठ बड़ा त्यौहार है, सबसे बड़ा त्यौहार हम मानते हैं, bihar का असली त्यौहार है छठ। और छठ के टाइम में जब छठ का त्यौहार होता है तो पहला डूबते सूरज को अर्घ देने के लिए जब लोग जाते हैं और फिर उगते सूरज को अर्घ देने जाते हैं। पटना में हम लोगों ने देखा जो बहुत सारे मुस्लिम मोहल्ले हैं, समझा गया ना, उसमें वो लोग अपना रोड साफ करते हैं, पानी पटाते हैं। उसी तरह, उसी तरह रमजान में भी जो है सफाई पे हमारे हिंदू भाई और दूसरे लोग जो है बहुत ध्यान रखते हैं। तो मुझको लगता है कि कहाँ गए वो दिन, हम अपनी राजनीति के चलते जो भाईचारा था उसको समाप्त करके अब मौत की तरफ जा रहे हैं और समाज में कटुता पैदा कर रहे हैं। यह कतई अच्छा नहीं है। हो सकता है तत्कालिक कुछ राजनीतिक लाभ मिल जाए हमको, मगर दीर्घकालिक इसका नुकसान बहुत है।